Hi guys, welcome back to Fact Tech 14। आज ना ही मैं किसी चीज़ की अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ और ना ही किसी चीज़ का रिव्यू, बल्कि जैसा आप देख सकते हो ciss kit है ये, और ये कम्प्लीटली नीचे से लीकेज हो रहा है और अभी भी देखिए आप इंक इससे टपक रहा है। तो बेसिकली क्या हुआ, आज हमको एक प्रिंटर आया था उसमें ciss kit fit करने के लिए। तो सब कुछ सही रहा, नॉर्मल प्रोसेस जैसा रहता है उसमें हमने पूरा फिट किया। उसके बाद एंड में मेरी गलती की वजह से ये किट पूरा ख़राब हो गया। अब क्या गलती हो गई कि जब मैंने कम्प्लीटली इंक भर लिया, स्टॉपर को खोला, पाइप्स में इंक फ्लो होने लगे, तब गलती से मैंने ये जो पीछे का पाइप्स है इसे थोड़ा ज़्यादा इस तरह से खींच लिया, जिसकी वजह से क्या हुआ, जो पाइप्स कनेक्टेड था एक एक टैंक से वो निकल कर टूट गया और जो भी इंक था वो पूरा का पूरा देख सकते हो आप नीचे चला आया। और जो इंक्स हमने यूज़ किया है वो भी कोई नॉर्मल इंक्स नहीं है, वो HP gt52 यानी कि जो ओरिजिनल इंक्स है एच पी के वो हमने यूज किया था और ये मैंने कम्प्लीटली यूज़ कर लिया था, यानी टैंक्स को पूरा भर लिया था। तो ये इंक्स भी पूरा बर्बाद हो गया और ये जो ciss kit है वो भी पूरा बर्बाद हो गया। तो यही चीज़ है, यही मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप ciss fit करते हो तो हमेशा ध्यान रखिएगा, बहुत ही cautiously फिट कीजिएगा। अगर आप कॉन्फिडेंट हो कि हाँ आप ciss kit fit कर सकते हो तभी आप फिट कीजिए। मैं एक चीज़ बताता हूँ, मेरे पास अभी 22 printers हैं, जिसमें से 17 printers में ciss kit लगा हुआ है और वो अच्छे से काम कर रहा है। तो 17 printers में ciss kit fit मैंने किया है, लेकिन फिर भी देखिए आज मेरे हाथों से गलती हो गई। तो अगर आप सोचते हो कि पहली बार में ही आप ciss kit अच्छे से फिट कर लोगे और सब कुछ सक्सेसफुली हो जाएगा, बहुत अच्छे से प्रिंट्स निकलेगा, तो थोड़ा पॉसिबल नहीं रहता, लेकिन कोशिश ज़रूर आप कर सकते हो। तो जैसा मैंने मेरे प्रीवियस वीडियोस में भी आपको कहा है, जब आप ciss fit करते हो, मैंने ciss के वीडियोस बनाए, आप जाकर मेरे चैनल पर देख सकते हो। तो हर बार जब भी आप कोई ciss kit fit करते हो तो एक बार उसे ज़रूर चेक कर ले लीकेज के लिए। तो अगर लीकेज होगा तो यही प्रॉब्लम होगा। मेरे वाले में कोई लीकेज नहीं था, ये मेरी गलती की वजह से ही ये जो इंक्स आप देख रहे हो पूरा निकल गया। थोड़ा सा ही येलो इंक अंदर है शायद, और बाकी सब देख सकते हो पूरा खाली हो चुका है, थोड़ा बहुत मजेंटा इसके अंदर है। तो मैंने स्टॉपर भी बंद किया था, सब कुछ किया था, लेकिन एंड में देखिए जो होना था वो हो गया। और क्या, मैंने ये जो पाइप से उसे खींच लिया थोड़ा ज़ोर से और सबका इंक, जो पूरा इंक है वो निकल गया। तो इसमें मेरा जो इंक है वो तो गया, ciss kit भी गया, लेकिन एक चीज़ अच्छी रही कि प्रिंटर ख़राब नहीं हुआ है, तो मैं अभी दूसरा ciss kit उसमें फिट कर लूँगा।
तो ciss kit को फिट करना इसीलिए थोड़ा सा मुश्किल रहता है, हेक्टिक रहता है और बीच-बीच में आपको मेंटेनेंस भी करना पड़ेगा। ciss kit का पाइप्स में आपका एयर आ जाएगा तो उसे निकालना है, या फिर ciss kit में नीचे आपका इंक जाम हो जाएगा या फिर ड्राई हो जाएगा तो उसे भी निकालना है। तो ये सब प्रॉब्लम्स रहता है ciss kit का। लेकिन मेन चीज़ ये है कि अगर इसमें लीकेज हो गया ना तो आपने जो भी इंक भरा होगा वो उसका पैसा आपका पूरा बर्बाद हो जाएगा। इवन ciss kit का भी पैसा जो है वो आपका बर्बाद हो जाएगा। इसलिए हमेशा ciss kit को ध्यान से की ध्यान से यूज़ कीजिए और ध्यान से ही फिट कीजिए। अगर आप कॉन्फिडेंट हो तभी आप ciss kit को फिट कीजिए। अगर आप कॉन्फिडेंट नहीं हो तो मैं हमेशा रेकमेंड करता हूँ मैनुअल रिफिलिंग कीजिए सिरिंज के थ्रू, जो कि बहुत ईजी रहता है और हर कोई हर कोई कर सकता है वो। तो इसीलिए पहले मैनुअल रिफिलिंग कीजिए, अगर सब कुछ सही रहता है तब आप ciss kit fit कीजिए अगर आप कॉन्फिडेंट हो, या फिर आप लोकली कोई प्रिंटर रिपेयरिंग शॉप वगैरह है तो वहाँ पर भी जाकर कर सकते हो। तो गाइज़ बस यही आपको कहना था कि ciss को अच्छे से हैंडल कीजिए, ज़्यादा मतलब हड़बड़ी मत कीजिएगा फिटिंग करते वक्त। जैसे मैंने सब कुछ सेट कर लिया, सब कुछ हो गया, एक घंटे का मेहनत पूरा बर्बाद हो गया। लास्ट में मैंने बस ये पाइप्स जो है वो खींच लिया जिसकी वजह से। तो अभी मैं क्या करूँगा, इसको फेंक दूंगा और दूसरा जो ciss kit है वही यूज़ करूँगा। तो गाइज़ आज का वीडियो बस इतना ही। आई होप आपको थोड़ा बहुत ciss kit के जो डिफ़िकल्टीज़ है उसके बारे में पता चल गया होगा। मैं इसी तरह के कुछ नए वीडियोज़ के साथ आपके सामने फिर आऊँगा। तब तक के लिए take care of yourself, bye bye.